हेलो फ्रेंड्स, किस्सा jade plant का। jade plant या फिर एलिफेंट बुश क्राजुला प्लांट, आप जिस भी नाम से जानते हैं, कहा जाता है कि ये प्लांट बहुत लकी होता है। और जब इतनी महत्वपूर्ण कोई चीज़ हो और आपको फ्री में मिल जाए तो क्या ही कहने। ये प्लांट मुझे मिला था मेरी एक एफबी फ्रेंड जो असम की हैं, उन्होंने इसकी दो तीन कटिंग्स भेजी थी और इजीली लग गया था। और आज के समय में मेरे पास इसके इतने सारे प्लांट हो गए हैं कि मैं इसका अगर चाहूँ तो जंगल लगा सकती हूँ। फ्रेंड्स, इसकी bonsai या topiyari बनाना बहुत ही इजी होता है। मैंने भी काफ़ी सारी बनाई है और जल्द ही उसके वीडियोज़ आपसे शेयर करूँगी। तो हाँ, इसके पीछे की एक कहानी है कि मैं अपने यहाँ की जो लोकल नर्सरी है वहाँ पे गई थी और वहाँ पे मैंने इसके प्लांट को देखा था। उसने मुझे बताया था कि ये कुबेराक्षी या फिर क्राजुला प्लांट है और बहुत ही लकी माना जाता है। तो मैंने जब उससे उसका रेट पूछा था तो उसने बहुत ज़्यादा महंगा बताया था। आज के टाइम में ये तीस पैंतीस रुपये का मिल जाता है, लेकिन उस समय उसने बताया था कि ये लगभग ढाई सौ का मिलेगा। उस समय मुझे ये बहुत महंगा लगा और मैंने नहीं लिया था क्योंकि गार्डनिंग स्टार्ट की थी और प्लांट्स की देखभाल करना, वो सब मेंटेन करना या प्लांट की जो हैबिट होती है उसको जानना थोड़ा मुश्किल होता है। तो फिर मैं नए प्लांट में कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी। फ्रेंड्स, किसी चीज़ को पाना होता है तो उसके पीछे मेहनत तो ज़रूर ही करनी पड़ती है। पता नहीं ये मेरे साथ ही है या आप सबके साथ भी ऐसा होता है कि हर महीने एक नया टारगेट सेट होता है कि मुझे ये प्लांट लेना ही है। तो कुछ ऐसा ही माइंड में चल रहा था और मैंने उठा के एफबी पे कुछ गार्डनिंग ग्रुप्स हैं वहाँ पे पोस्ट कर दिया और वहाँ पे प्लांट्स के बदले प्लांट्स स्वैप का ऑप्शन मिला मुझे और इस तरह से ये प्लांट मेरे पास आ गया। अगर आप न्यू गार्डनर हैं या फिर नई गा, नई गार्डनिंग शुरू करना चाहते हैं और मानसून आने वाला है तो मैं इसकी कटिंग आपको भेज सकती हूँ। बस एक ही शर्त है कि आपको पोस्टेज खुद सहना होगा। आप कमेंट कीजिए अगर आपको चाहिए तो, और मैं आपको लिंक दूंगी जहां पे आप अपना एड्रेस सेंड कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.